नमस्कार, मैं तनुष्का और आप देख रहे हैं द fourth pillar dot news. Jharkhand Sthapna Diwas के मौके पर मुख्यमंत्री हेमंत सोरेन राज्यवासियों को कई योजनाओं की सौगात देने वाले हैं। आप अखबारों और अन्य माध्यमों से इन योजनाओं का जिक्र सुन रहे होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि ये योजनाएं क्या हैं और आप इसका लाभ कैसे उठा सकते हैं? आइए समझते हैं। birsa munda की जन्म जयंती पर राज्य सरकार लगभग 4650 करोड़ की योजनाओं की शुरुआत कर रही है। साथ ही सरकार कुल 674 योजनाओं को शुरू भी कर रही है और 1603 करोड़ की 226 योजनाओं का उद्घाटन भी कर रही है। इनमें सरकार की लगभग सभी विभागों की योजनाएं शामिल हैं। सबसे महत्वपूर्ण है श्रम विभाग की ओर से रोजगार मेले का आयोजन, जिसमें 10,000 से अधिक युवाओं को नियुक्ति पत्र सौंपा जाएगा। मुख्यमंत्री इस मौके पर खिलाड़ियों के बीच पुरस्कार राशि का वितरण भी करेंगे। साथ ही सावित्रीबाई फूले किशोरी समृद्धि योजना की लाभुक किशोरियों के बीच डीबीटी के माध्यम से राशि का हस्तांतरण और लाभुकों के बीच परिसंपत्तियों का वितरण किया जाएगा। इसके अलावा रांची विवि में 5000 लाइब्रेरी भवन के निर्माण के लिए आधारशिला रखी जाएगी। हेमंत सोरेन आपकी योजना aapki sarkar aapke dwar कार्यक्रम के तीसरे चरण का शुभारंभ करेंगे, जिसकी घोषणा jharkhand सरकार ने 4 अक्टूबर को 3 साल पूरे होने के उपलक्ष्य में किया था। इस कार्यक्रम के तहत विभिन्न योजनाओं का लाभ लेने के लिए 35.95 लाख आवेदनों में से 35.56 लाख का निष्पादन किया गया है। 2023 में इस कार्यक्रम के तहत पंचायत स्तर पर शिविरों का आयोजन करके राज्य सरकार को लोक कल्याणकारी योजनाओं का ग्रामीणों के बीच प्रचार प्रसार किया जाएगा। साथ ही शिविरों में ही ग्रामीणों से आवेदन प्राप्त करके जांच करने के बाद उन्हें स्वीकृति देकर योजना का लाभ ऑन द स्पॉट दिया जाएगा। jharkhand निर्यात नीति, जिसमें निर्यात करने वाले उद्योगों को ऋण राशि में 5% सूद के दर में 5 वर्षों तक की छूट दी जाएगी। एक्सपोर्ट ओरिएंटेड यूनिट को इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी से 100% छूट दी जाएगी। भूमि आवंटन में भी प्राथमिकता दी जाएगी। वहीं उत्पाद को पोर्ट तक ले जाने के लिए ट्रांसपोर्ट सब्सिडी भी दी जाएगी। jharkhand एमएसएमई नीति, जिसके तहत माइक्रो एंटरप्राइजेस को 1 करोड़ रुपए तक, स्मॉल एंटरप्राइजेस को 5 करोड़ रुपए तक व मीडियम एंटरप्राइजेस को 10 करोड़ रुपए तक की सब्सिडी दी जाएगी। jharkhand स्टार्टअप नीति, जिसके तहत किसी भी स्टार्टअप के ideation, legal documentation, promotion, marketing और IT support, seed funding, co working space समेत अन्य सुविधा दी जाएंगी। साथ ही jharkhand IT data BPO promotion नीति भी लॉन्च की जाएगी। इसके अलावा jharkhand के गरीब और बेघर लोगों के लिए पक्का घर बनाकर देने वाली abua aawas yojna भी शुरू होगी, जिसमें 8 लाख लोगों को पक्का घर मुहैया कराया जाएगा। ये थी 15 नवंबर को राज्य सरकार द्वारा शुरू हो रही महत्वपूर्ण योजनाओं की जानकारी। आपको ये जानकारी कैसे लगी हमें कमेंट सेक्शन में जरूर बताइए। फिलहाल के लिए देखते रहिए द फोर्थ पिलर dot news.
अगर आप चाहते हैं कि हमारे वीडियोस का नोटिफिकेशन आपको बिना देरी के मिलता रहे तो आप इस चैनल को फॉलो और सब्सक्राइब जरूर कर लें। बाकी आप हमारे काम को लेकर कोई सुझाव हमें देना चाहते हो तो कमेंट बॉक्स में आप सादर आमंत्रित हैं। इसके अलावा हमारे वीडियोस आपको अलग-अलग ठिकानों जैसे फेसबुक, इंस्टाग्राम, ट्विटर पर भी देखने को मिलेंगे, जिसके लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दिए गए हैं। शुक्रिया।